गवर्नमेंट के द्वारा जो ये स्कीम लाया गया था कि हर घर बिजली योजना, तो अभी जो है वर्तमान में लगभग लगभग मतलब हर घर तक जो है बिजली को पहुंचा दिया गया है, चाहे आप ग्रामीण इलाका में हैं या फिर शहरी इलाका में। इसके बाद जो है अब स्मार्ट मीटर का जो है ये नियम लाया गया है। हर घर में जैसे बिजली है, जहाँ भी बिजली है वहाँ स्मार्ट मीटर लगाया जाएगा। तो आपको स्मार्ट मीटर का फंडा समझना चाहिए। यदि आप स्मार्ट मीटर का फंडा नहीं समझेंगे तो ऐसी स्थिति में मुश्किल में फंस सकते हैं, आप बहुत फिनेंशियल लॉस कर देंगे। तो क्या है स्मार्ट मीटर, इसके बारे में हम आपको जानकारी देंगे। इससे पहले था डिजिटल मीटर, ठीक है, उसके बाद जो है डिजिटल मीटर को हटा के यहाँ पे स्मार्ट मीटर इंस्टॉल किया जा रहा है। तो स्मार्ट मीटर जो इंस्टॉल किया जा रहा है हर व्यक्ति के घर में, ये मुख्य रूप से दो कंपनी के द्वारा ही बनाया जा रहा है। एक है N B P D C L और दूसरा है S B P D C L, ठीक है। ये दोनों के द्वारा स्मार्ट मीटर अभी काफ़ी तेज़ी से लगाया जा रहा है। और आपको बता दें, अभी वर्तमान में दिल्ली, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, बिहार, राजस्थान और अंडमान में लगभग लगभग जो है ये स्मार्ट मीटर का काम पूरा होने पे है। मतलब कहीं पे सत्तर परसेंट हो गया है, कहीं पे अस्सी परसेंट हो गया है और कहीं पे नब्बे परसेंट हो गया है। वो भी हम जितना स्टेट का नाम लिए हैं इतना जगह में अभी लगभग लगभग जो है नब्बे से पंचानवे परसेंट यहाँ पे काम हो गया है। ये स्टेट में, शहरी इलाका में, शहरी इलाका में लगभग लगभग हो गया है। अब ग्रामीण इलाका में जो है लगाया जा रहा है। इतना स्टेट का यदि काम हंड्रेड परसेंट हो जाएगा तो इसके बाद जो है बाकी का जो भी स्टेट है, जो स्टेट का हम नाम नहीं बोले हैं, वो स्टेट में भी स्मार्ट मीटर इंस्टॉल किया जाएगा और स्मार्ट मीटर हर व्यक्ति को लगाना होगा। तो ऐसी स्थिति में आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आपको स्मार्ट मीटर से क्या लाभ है और इससे क्या आपको नुकसान हो सकता है। जब तक आप इसका फायदा और नुकसान को नहीं जानेंगे तो ऐसी स्थिति में आप काफ़ी पीछे रह सकते हैं। तो आपको ये दोनों पहलू जानना चाहिए और हम आपको ये दोनों पहलू के बारे में आपको बताएंगे, ठीक है। बहुत व्यक्ति जो है अभी देखे होंगे कि स्मार्ट मीटर का काफ़ी विरोध कर रहे हैं। बहुत व्यक्ति घर से स्मार्ट मीटर खोल के जो है रोड पे फोड़ दे रहे हैं, कहीं पे मतलब जो है चक्का जाम किया जा रहा है, कहीं पे विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। तो इसका मुख्य रूप से हमको जो पता चला है अभी तक, तो तीन ही मुख्य कारण है। सबसे पहला कारण ये है कि इससे पहले जो डिजिटल मीटर था, तो डिजिटल मीटर में आप एक महीना में जितना यूज करते थे, तो एक महीना के बाद जो है मतलब बिजली का कर्मचारी आता था, वो कैमरा लेके आता था, वो आपका मीटर का फोटो खींचता था और उसी से बिल जनरेट होता था कि आपने एक महीना में कितना खपत किया। तो आपने जितना खपत करते थे वहाँ जो है आपको एक बिल दिखा दिया जाता था, दे दिया जाता था और आप बिल में देख सकते थे आप कितना यूनिट खपत किए हैं, उस यूनिट का कितना चार्ज हो रहा है, कितना पैसा हो रहा है और गवर्नमेंट के द्वारा आपको कितना सब्सिडी दिया जा रहा है, तो अब आपको पे कितना रुपया करना है, ये सभी डिटेल दिया रहता था। इसके बाद भी और ज़्यादा डिटेल रहता था कि किसके नाम से मीटर है वो सब, ठीक है। तो लेकिन अब जो है ये जो स्मार्ट मीटर है इसमें कुछ उल्टा फंडा है। इसमें ये है कि जैसे मान लीजिए आपने स्मार्ट मीटर लगवा लिया है तो आपको सबसे पहले उसको रिचार्ज करना होगा, उसमें पैसा डलवाना होगा। जैसे आप मोबाइल का कोई नया सिम लेते हैं तो सिम को पहले रिचार्ज करवा देते हैं और जैसे वो रिचार्ज खत्म होता है तो आपका इनकमिंग कॉल बंद हो जाता है, आउटगोइंग कॉल बंद हो जाता है, आप किसी से बात नहीं कर सकते हैं, किसी को मैसेज नहीं भेज सकते हैं।
सेम जो है इसी पैटर्न पे स्मार्ट मीटर भी काम करता है। तो जैसे मान लीजिए आपने एक सौ रुपया का रिचार्ज करते हैं तो एक सौ रुपया का जब तक उसमें रिचार्ज होगा, यानी कि जब तक आप एक सौ रुपये का बिजली खपत नहीं करेंगे तब तक तो ठीक ठाक चलेगा। और जैसे आप एक सौ रुपये का बिजली खपत कर देंगे कि वो लाइन ऑटोमेटिक जो है वहाँ पे कट हो जाएगा, पावर कट हो जाएगा, आपको पुनः जो है फिर से रिचार्ज करना होगा। तो जैसे आप पहले रिचार्ज करेंगे उसके बाद ही आप उपयोग करेंगे। डिजिटल मीटर में ऐसा नहीं था, ठीक है। डिजिटल मीटर का बिल्कुल जो है उल्टा स्मार्ट मीटर चल रहा है, ठीक है। आपको पहले पैसा देना है उसके बाद यूज करना है स्मार्ट मीटर में। और डिजिटल मीटर में क्या था, पहले आप यूज कीजिए और जितना यूज करते थे महीने के अंत में उतना आपको पे करना होता था, ठीक है। साथ ही साथ बहुत व्यक्ति के द्वारा ये भी शिकायत किया जा रहा है, हालांकि अभी वर्तमान में मेरा घर में जो लगा हुआ है वो स्मार्ट मीटर नहीं है, डिजिटल मीटर है, ठीक है। अब कब बदला जाता है इसका अभी कोई लिमिट नहीं है, कुछ कहा नहीं जा सकता है। तो जब भी वो स्मार्ट मीटर लगेगा तो उसके बारे में हम और डिटेल जानकारी देने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो जो व्यक्ति लगा लिया है, जो यूज कर रहा है स्मार्ट मीटर को, उसके द्वारा ये शिकायत सुनने को मिला है कि बिल काफ़ी ज़्यादा आ रहा है। यदि उसका डिजिटल मीटर में 2000 तक बिल आ रहा था तो अब स्मार्ट मीटर में 5000 तक बिल आ रहा है। हालांकि इस विषय पे हम ज़्यादा कुछ नहीं बोलेंगे, क्योंकि यदि जो यूज किया है वो अपने अकॉर्डिंग बोल रहा है। हम यदि यूज करेंगे तब आपको इसका जो भी सच्चाई होगा वो हम बता देंगे। और तीसरा मुख्य कारण है विरोध का, कि यदि आप पेमेंट नहीं करेंगे तो ऐसे स्थिति में आपका इलेक्ट्रिसिटी कट हो जाएगा। और आपको पता ही होगा कि अभी इलेक्ट्रिसिटी कितना ज़रूरी है, हर व्यक्ति के घर में मोबाइल होगा, कोई घर ऐसा नहीं होगा जिसके यहाँ मोबाइल नहीं है। और बिना इलेक्ट्रिसिटी का मोबाइल चलना मुश्किल है, आप चार्ज कहाँ करेंगे? यदि आप अपने अड़ोसी पड़ोसी के यहाँ जाएंगे चार्ज करने तो बहुत से बहुत एक से दो दिन चार्ज कर पाएंगे, डेली तो कोई चार्ज करने नहीं देगा। साथ ही साथ अभी जैसे पहले मतलब कोटा में राशन उठाते थे, जो भी जिसके पास भी राशन कार्ड था वो लोग राशन उठाता था, तो पहले जो है वहाँ पे किरासन तेल भी दिया जाता था लैंप वगैरह जलाने के लिए। अब वो भी वहाँ भी किरासन तेल मिलना बंद हो गया है। तो ऐसे स्थिति में सभी व्यक्ति जो है हंड्रेड परसेंट बिजली पे स्विच कर गया है। मतलब हर व्यक्ति के घर में जो है कुछ ना कुछ इमरजेंसी लाइट वगैरह है जो चार्जिंग से चलता है। तो ऐसे स्थिति में यदि बिजली न मिले तो काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। तो यही सब जो है विरोध प्रदर्शन जो आम लोगों के द्वारा किया जा रहा था, तो इसीलिए जो है बिहार सरकार ने स्टेप उठाया है और इसको अभी तत्काल प्रभाव से रोक लगा दिया गया है कि जहां तक स्मार्ट मीटर लगा दिया गया था वहां तक तो काम ठीक है, और बाकी आगे जो है अभी स्मार्ट मीटर का काम बंद किया गया है कुछ दिनों के लिए, कुछ दिनों के लिए बंद किया गया। उसके बाद जो है हंड्रेड परसेंट सभी का घर में स्मार्ट मीटर पहुंच ही जाएगा, क्योंकि आपको पता ही होगा कि बिहार में आगे चुनाव होने वाला है। तो चुनाव के मद्देनजर रखते हुए बहुत व्यक्ति के द्वारा जो है स्मार्ट मीटर का विरोध किया जा रहा था, तो वो विरोध और को देखते हुए गवर्नमेंट के द्वारा जो है इसको ब्रेक कर दिया गया है। इसी पैटर्न पे जो है आपको पहले भी पता होगा कि सर्वे का जो कार्य हो रहा था उसको भी कुछ दिन के लिए बंद किया गया है, क्योंकि बहुत व्यक्ति का कागजात ही नहीं मिल रहा था प्रॉपर्टी का। प्रॉपर्टी तो अपना अंदर में था लेकिन कागजात ही नहीं था, तो वहाँ पे रैयत को काफ़ी परेशानी हो रहा था जो भी ज़मीन का ओनर था। तो वो सब काम को बंद किया गया है कुछ दिन के लिए, क्योंकि आगे चुनाव है और चुनाव से पहले यदि आम पब्लिक निराश हो जाएगा तो ऐसी स्थिति में काफ़ी दिक्कत हो सकता है गवर्नमेंट को। आप ये चीज़ समझते ही होंगे। साथ ही साथ बिहार सरकार के द्वारा ये भी दिशा निर्देश दिया गया है, उसका जो भी सरकारी कर्मचारी है, कि आप लोग एक जागरूकता अभियान फैलाइए, स्मार्ट मीटर का सच्चाई को बताइए कि स्मार्ट मीटर से क्या फायदा होने वाला है आपको, ठीक है। तो आप लोग को जो है जागरूकता अभियान के द्वारा भी कुछ जानकारी यदि मिला हो तो आप लोग comment बॉक्स में बताइएगा। साथ ही साथ यदि आपके घर में स्मार्ट मीटर लग गया है तो उसके बारे में बताइएगा, क्या आपका जो पहले डिजिटल मीटर था उससे ज़्यादा स्मार्ट मीटर बिल दे रहा है या उतना ही दे रहा है या उससे कम दे रहा है।